हम आया है साउथ एशिया के सबसे बड़े कंच्ट्रक्शन एक्जिबिशन एक्सकॉन में एक्सकॉन में बहुत सारी बैकोश देखी वर्ट एक आफर जो हमें कहीं नहीं मिला वह यह मिला वह बुल के स्टोर में और वह क्या कि यह मशीन को यह मशीन कौन सी है यह इनकी 76 बैक खोई लोडर है सब्सक्राइब अगर आप इसको चलेंज करते हो यहां बाजूद किसी भी कंपनी की किसी भी बैक होई लोडर से और अगर यह हार जाती है मतलब एक लीटर डीजल नहीं बचा पाती है अगर हार जाती है तो आपको मिलेंगी पचास हजार रुपे और यह कैश लेकर घूम रहें जेब के अंदर अब देखो यह कैसे हो पाता है यह उनकी होती है पावर मेनेजमेंट टेक्नलोजी से और देखो क्या कह रहें यह कह रहें कि कोई और ब्रेंड की अगर आप पात मशीनों को चलाओ और इनकी चार को चलाओ तो आपको बराबर प्रक्टिविटी मिलेगी अब देखो ऐसा नहीं है यह सिर्फ कोई गिमिक है यह कर सकते हैं कि डिस्प्ले मशीन तो चला नी सकते हैं यहीं कर सकते हो वह चीज़े और को क्या लिखा हुआ है कि लाइफ टाइम यह माइस फ्री आप आस्क मी हाउ वाला कि यह मशीन वह आपकी पूरी यह माइस को फ्री कैसे कर देती है वो भी अगर आप 200 गंटे एक महीने म भी मिल जाएगा एक चीज़ बताओ कर का इंजिन है और करारों के एक्सलों ट्रांशमिशन तो वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है क्यूंकि अगर यह मशीन खरीती तो लग बग आपका एक लीटर डीजल अगर चलेंज कर रहे है बच गया तो आपके लिए बहुत हैवी स इस बाटरी यह लोग आगी प्लेस करते हैं यहां पर एक हवी मटेरियल दिया हूँ यह इससे पता है फाइदा क्या होता है यह वाले जो पूरा मटेरियल इससे फाइदा है थोड़ी सी मशीन पर आगी की तरह वेट जाता रहती है इस मशीन का अगर ओवराल वेट की बात यह ग्रीस फॉर लाइफ है क्योंकि यह ग्रेफाइट वाला सिस्टम इसमें अंदर की तरह होता है तो आपको बार बार उसको ग्रीस नहीं करना पड़ता है यह अच्छी बात है तो सेंट्रल पेविटिंग है और वो ग्रीस फॉर लाइफ है यह इसमें बहुत ही बड़ी अच्छा परफॉर्म कर पाता है यहां पर आपको यह वाला जो 76 इनका इसमें अगर आकी तरफ टायर की बात कर तो आपको आपको 9-16 के ही तायर्स देखने को मिलते है बीकटी के तायर्स दे रहा है जो की मार्केट में अच्छा चल रहा है वाला मिनका रिपोर्ट बहुत अब और यह अगर एंजिन की बात करना तो यहां पर खेलो कर केंगा है यह आपका खेलो कर जो इंजन है वह 4R 1190 नंबर का उनजन है और चार शिलिंडर का है कि ब उस दो अजिस धरी थे तो बैंचमार्क था अब यह सीवी नॉम फोर्स पर आ गया तो भी बहुत ही बढ़ि की 4.5 hp की maximum power output और 300 newton meter का टॉर्क यह जनरेट करता है अब यहां डीजल टाइंक है 115 लीटर का डीजल टाइक इस मॉडल के लिए company देती है और यहां से आप डीजल अगरा फिल कर सकते हो अच्छा है इसकी 9.7 की हाइट है जनरल यहां अगर मार्केट में देखो को नौ फिट से कुछ कम है मार्केट लीडिक होई सा उनकी भी नौ फिट से थोड़ी सी कम डंप हाइट है वह काफी ज्यादा है जिसकी अगर बात करें तो 9.7 फीट तक जाती है जो कि अल्मोस्त वन फीट जादा है तो और बाहर की तरफ दोनों तरफ री इंफोर्समेंट्स किये गए है और इसकी जो मैकेनिकल टेंशन है उसको पही नगए रिडियूस किया गया है क्योंकि वह आपका रिलाइबल रहे और वह स्ट्रॉक्टर सो जुड़ों कोई दिकर नहीं आए इसकी फ्रेम की बात करें तो वह भी मजबूत है पीछी की तरफ आपको दो तरह की टायर देखने को मिलते हैं तो आपको शोला नोग टायर देखने को मिलते हैं एक चाउड़ों पचिस के हैवी डूटी इंडूस्टर टायर लगे हुए अच्छा मांकिड मेरे सगे पेटी पैक करेरों का ट्रांसमिशन इसमें करेरों क ट्रांसमिशन और करेरी का एक सल हता है यह वता है कि फार्ट में होता यूट है थेयर द्ण संब गार्य हो यह पिंडRO में यॉक्व πिcion करां निए कर आफ की जाए गर कशन कर पार हो जाएंगि पीन पीच-बीच है इंडेस्ट्री स्टेंडर्ड है अगर हम ऊपर से केविन वगर की बात करें तो बढ़िया है यहां पर स्टेज फोर लिखा हुआ है बीस फोर स्टेज है यह सुपर स्मार्ट एक्स प्लस मॉडल ने नया लांच किया हुआ है और इसकी जो अगर आप करें तो यहां पूरा-पूरा प्लेट लिखा हुआ है कि क्या कप मैंनेफेक्ट्र होती है तमिल नाडू के कौई में टूर में यह मशीन बनती है वहाँ इन लोग का फैक्टरी है और ऊपर की तरफ बुल लिखा ह और ऑपरेटर ऐसा कैसे बाहर आ जाएगा चुकि कमाल की बात है अच्छा इस्टेपलाइजर्स वगरा बढ़िया है अच्छी जगा दिया है कॉंटक्ट पैच वगरा ठीक है और पीछे से बात पर यहां पर जनरली मशीन स्टिकर्स लगाती है पेंट करती है इन्होंने य सब्सक्रिये की बात करें तो बकेटमे यह वाला जो एरिया है यह पूरा नइनटे डिगली पर जाता है इसका फाइदा क्या है इसका फाइदा की जब मानुवज टकुदर होते हो जब क्रीदेट से नीव खोद रहे होते हो तो आप प्रसाइस कट लिएरी के आपाता है जै क्योंकि एक अच्छी बात है कि एक extended size की bucket है आप इसमे और भी multiple attachments वगरा जो है चाहो जब चाहो तो लगा सकते हो अच्छा नीचे की तरफ company कहती है इस वाले हिस्से में ही यह वाली plate को joint कर देती है जिससे कि कई बार इस वाली plate को damage होते होते है यह वाला भी damage रहता है पर यहा है और इस gap के नीचे इस plate को लगाएगा है जिसकि अगर इस plate के नीचे भी यह वाली जो strip sound डाला गया था कि यहां से damage नहीं हो और यहां से भी damage होने के chances कम है क्योंकि यह additional plate लगाई हुए है जिससे की फाइदा होता है यह सारे reinforcements help करते है अगर मैं आपको यह और दिखाने क कि अगर यह machine जो है और चार machine के बराबर मतलब अगर यह वाली चार ले आओ और दूसरी को यह machine market से 5 ले कि आओ बराबर ही काम करेंगे अगर आप इनको 8-8 गंटे चला होगे एक गंटे चला होगे क्यों कि हर एक घंटे में बाकी machines के comparison में एक लीटर जादा डीजल बचाती वह close करका engine है और APM technology है अब APM technology क्या होती है वह होती है automatic power management अब automated power management से फाइदा क्या होता है कि ना सिर्फ वह engine power को regulate कर पाती है बल्कि वह hydraulics को भी regulate कर पाती है कि किस hydraulic flow के लिए कितना power चाहिए वह machine खुद sense करती है क्यों करती है क्यों क्यों करती है क्यों किसमे variable piston pump लगा हु जिस कारण से machine उस APM technology के कारण वह आपका एक लीटर डीजल हर गंडे बचाती है अगर आप मालनों कि अगर आप एक महीने में 200 घंटे मशीन को चलाते है 200 घंटो मशीन को चलाने में आप 200 लीटर एक महीने में डीजल बचा रहे हो और एक साल के अदर 2400 लीटर डीजल बच करो तो यह वाला जोनका KPC है King Post Carriage है तो इसमें अगर आप देखो को तो यह इनका Steel का बना हुआ है जनरली मशीन में Casting का बना होता है पर इनोंने क्या क्या हुआ है इनोंने Steel का बनाया है अब Steel का बनाने से फाइदा क्या होता है कि Crack नहीं होगा और welding वगरा करना भी आसान इतना मेंटनेस नहीं आएगा आप सिर्व एक Spool को चेंज कर लो और बाकी सारी चीजों को छेंडने की जरूवत नहीं है मेंटरेंस के डाउन टाइम भी बचता है Cost भी बहुत बचती है और काफी बहतरीन वो चीज हो जाती है अगर हम यहां से नीचे से देखने की होशिश करें तो मैंने बताया था करेरों का जो एक्सल है तीन पार्ट में डिवाइड़ेड़ है उस तरफ अलग और बीच में अलग और बीच में अलग और जिसका नहीं से कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं होती है पीचे से केबिन डिजाइन बहुत अच्छा है यह आपका बिल्कुल स्ट्रेट है कर अगरा नहीं तो इस तरफ से भी आपको काफी अराम से देख सकता है क्योंकि केबिन को वह बहुती इंट्रेशनल स्टैंडर्ड की तरफ बनाने की कोशिश की गई अंदर से जाकर दिखाऊंगा कि किस तरह से इसमेर यह एक चीज आती है देखाता हूं यह जो कंट्रोल्स आते हैं आपको यह काफी स्मूध आते हैं और यह कंट्रोल्स की आप हाइड़ेस्स कर सकते हो तो आपके हिसाब से आप जो की हाइड को ऊपन नीचे कर सकते हो जो कि मेरे साफ से बहुत ही बढ़िया चीज है फिर आपको यहां पर मिलेगा है अब यहां पर अंदर की तरफ दिया हुआ है और यह काफी बढ़िया भी है इसमें रिटल लाइन व बाकी एक चीज और मैं बताता हूँ कि जो कर लोशकर का एंजन है या फिर जो हमारी आटोमेटिट पावर मैरेजमेंट टेक्नलोजी है एंप टेक्नलोजी है वह इस मशीन को बहतरीन मनाते है इसकी शरीणी में और यह जो कहते है ना 50,000 रुपे तो मैंने आज तक कहीं भी मशीन चलाने के लिए अपरेटर कमफर्टेबल हो अच्छी तभी वो लंबा मशीन चला सकता है वो स्काम 24 गुंटी का हो सकता है पर चॉविस गुंटी के लिए अपरेटर नहीं तो आपका काम खराब हो जाएगा इस मशीन के जो सीट है वो पूरी यह सपंड़ने हला हवा अब इसको कर सकते हो अगर आपको यहां पसंद आ रहा है तो यहां कर लो और यहां आपको दिखेगा मेरी कैमर में इस तरफ आगे दिखानी कुष्ट करेंगे यह जो गियर पहले तो इसकी बहुत अच्छी है वादब यह आपको काफी आप से बिच नीचे की तरफ बटन अब बटन दिया है यहां से आपको ट लगाया और यहीं से नीचेया करते क्यों कि अब उसको भरोगे अब भरते में आपस उफर उठाया तो क्या वहाँ जादा प्रवर चींगे आपनी आर्पेम बढ़ाया तो गाड़ी भी बढ़ेगी गारी ना बढ़े आप ब्रेक लग वहती अर्ग नेंग दिया हुआ है और जनरली कहा होता है ऑप तर लोग बाल्ड वाल्ड रख लेते तो के बना में थोड़ा बड़ा चीज़ जैसे डीजल का बाल्ड रख लिया ग्रीसिंग का रख लिया तो वह यहां आगे आगे आजा जाएका बहुत सारा इस्पीज है वह जो एक ऐसा आता है मैनुल वाला वायर वाला जो वायर किस्ता है वह नहीं है यह इलेक्ट्रोनिक जैसे एस्काइवेटर में हमने देखा है बड़ी-बड़ी मशीन में देखा यह वह आता है यह बहुत यची चीज है प्रिया आप सारी की सारे परेंटर्स देखो कि इस वैसा आप पका है वैसा आप चला सकते है लाइट्स वगरा के सारे सारे यहां आते और के पिशी यहां चार्जर भी इन्हों ने दिया हुआ जो कि मुझे कमाल की चीज लगती है अच्छा और की चीज और इसमें समझ भी आ रही कि विसीबिल्टी बहुत जाद है कि यह ग् तो दोनों चीजों से बहुत ज़ता है वाइपर वगरा यहां पर शिशा वगरा है यूस दिस्टम लगाया हो है के बलाइट लगाया है यह सारी चीज लगाया है यह मतला जिती पेसिक निगोथी फिर जब आप इस सीट को गुमाते हो तो काफी आराम से गुआ से तो मेरे उपटार से दिखाने कुछ करेंगे तो यह जो लेवर है यह कहता है कि वर्ल के बैसलिवर से अब उनका करन क्या है यहां से एक जो है वह वह गूटे नहीं टकर आइए अपके दिए हैट जादा है तो मैं क्या करूंगा मैं यहां पर हमने यहां पर हाथ रखां आपने उसक नहीं है कि यहां से भी आप मैं है स्कुएर पेंट बैटन का पूरा दिखता है कि अगर का सो बेकी को докर्राण कर रहे हैं आप को कुना वी टूली क्टी आप जाता है यहां थोड़ा सामान रख लो या भी अपने टिफिन वगरा है वो आप डेफिलिटली यहां रख सकते हो तो बहुत ही एजी है अब बहुत ही जानदार है अब चलो वीडियो को कुलूड कर ले तो यह कुछ था बुल की ऐसली सेवंटी सिक्स के बारे में अब पचास हजार रुपे का कोई ओपन चैलेंज अगर मार्केट पे जिम में लेकर गूम रहा है बताब डैफिनिटली मशीन में कुछ तो बात है अब करेंगा बात करेंगा अब इसके बारे में कमाल के वाद है काम डीजल कहती है और आपकी साल में बता है 2400-2500 लीटर डीजल बचा के देगी अगर उजो मशीन दूसरी चलाओगे उसके कंपैरशन में मतलब बहुत कुछ आपका बचने वाला है इसमें डीजल के कंपैर और करे का मशीन करते हैं निकाल के इंजनकी वाट यकिट इटा कर दआता सार्म इन यह काम कर रहे है और आप को वीडियो पसंद आ रहे है तो आप मुझे लाइक शेयरब कर सकते हूं फिलाल के लिए अगर आपको इस मशीन के कीमत जाना है एक्सकॉन ओफर में तो यह मशीन लगबक 31 लाग 30 लाग के आसपास बिखती है बट अगर आप इसकी एक शोरू प्राइस की बात करोगे जिसके ऊपर आप नगोशीट करोगे वह लगबक 33 लाग के आसपास है यह मैं देसंबर 2023 के फिगर्स आपको शेर गर रहा हूँ बाकी और कोई जानकारी चाहिए तो आप बजी नीचे पूस सकते हो कमेंट बॉक्स में आपको मिलूँगा और मेरी दरब से इस वीडियो में फिलाल इतना ही सब्सक्राइब प्लीज करके जाएगे कि बहुत महनत से हमने दो दिन लगा के इस वीडियो को बनाए क्योंकि भीड इतनी जादा इसको चेक करने के लिए कि दिन में बनाना पॉसिबल नहीं हो पा रहा था अब अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार जाहें वन्यमात्रा आप चनल पर और ऐसे वीडियो में चेक कर सकते हैं